तो भाइयों, आज हमारे पास kia carens का न्यू मॉडल एंड इस वीडियो में हम इस कार का कंप्लीट डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सबसे पहले बता दूं, ये जो मॉडल आप देख रहे हैं अभी, ये है kia carens का एक्स लाइन वेरिएंट, जो कि 1.5 लीटर turbo-petrol engine के साथ आती है। एंड ये कार हमें डीजल ऑप्शन के साथ भी अवेलेबल देखने को मिल जाती है। अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के प्राइस के बारे में। तो इस पर्टिकुलर मॉडल के प्राइस रहने वाले हैं 18.95 lakh rupees ex showroom price. And अभी मेनली बात कर लेते हैं इस कार के पावरफुल इंजन के बारे में। तो इस कार के अंदर हमें मिलता है 1.5 लीटर का 4 cylinder turbo charge petrol engine, जो कि पावर जनरेट करता है 158 bhp की एंड 250 Nm का टॉर्क जनरेट करने में इस कार का इंजन सक्षम भी है। कार फ्रंट व्हील ड्राइव रहने वाली है एंड ये मॉडल सिर्फ आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ही अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। 7 गियर्स आपको ऑटोमेटिक में रहने वाले हैं। ऑफकोर्स पैडल शिफ्टर का ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल जरूर मिल जाएंगे। कार के अंदर हमें आइडल स्टार्ट स्टॉप का फीचर भी मिल जाता है। बाकी बात कर लेता हूँ इस कार की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में। तो 195 mm की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस रहने वाली है, जो कि इंडियन रोड्स के हिसाब से इस कार को एकदम परफेक्ट बनाता है। कार की व्हील बेस के बारे में बात करूं तो 2780 mm का इसका व्हील बेस रहने वाला है, जिसकी वजह से अंदर अच्छा खासा स्पेस भी बन जाता है। तो गाइस ओवरऑल इस कार के डायमेंशन वाइज देखा जाए तो ये कार काफ़ी ज़्यादा बड़ी रहने वाली है साइज में एंड कंप्लीटली फीचर लोडेड ये कार रहने वाली है। बाकी इस कार के लुक्स आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा दमदार लुक आने वाले हैं, खास करके इसके इस मैट ब्लैक कलर के अंदर। एंड एक्सटीरियर से देखने में कार काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लगने वाली है। तो अभी मेनली बात करेंगे कार के एक्सटीरियर लुक के बारे में ही। एंड उससे पहले देख लेते हैं इस कार की की सेटअप को। तो कुछ टाइप का इसका की सेटअप रहने वाला है, जो कि दिखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है एंड Kia EV6 जैसा ये रहने वाला है। दोनों ही चाबी सेम मिल जाती है। Kia का logo, lock unlock, boot access का button and hold to press the engine on का भी बटन यहीं पर ही मिल जाता है। Kia EV6 में भी सेम की सेटअप ही आता है। और अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के एक्सटीरियर लुक के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एलईडी DRLs की वर्किंग देखने को मिल जाएगी, जो ये कंप्लीटली फंक्शनिंग में है। बाकी स्टाइलिंग काफ़ी बढ़िया तरीके से की गई है। एंड नीचे की साइड आपको रिफ्लेक्टर बेस्ड 3 हेडलैम्प्स मिल जाते हैं विद कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ ही। एंड इनकी थ्रो काफ़ी अच्छी रहने वाली है। फ्रंट साइड आपको पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, चार चार पार्किंग सेंसर्स रहने वाले हैं इस कार के अंदर। बाकी पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ इसकी फ्रंट ग्रिल मिल जाती है एंड इसके ऊपर टेक्सचर का यूज़ किया गया है। Kia का लोगो मिल जाता है सिल्वर साटन फिनिशिंग के साथ एंड क्रोम वर्किंग भी देखने को मिल जाती है बीच की साइड, जो काफ़ी अच्छी लग रही है। एंड नीचे की साइड आपको पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग के साथ ये फ्रंट ग्रिल मिल जाती है। फॉग लैम्प की प्लेसिंग ये छोटी सी नीचे की साइड जो आप देख रहे हैं, ये फॉग लैम्प काइंड ऑफ जो है वर्किंग में रहने वाले हैं। बाकी यहीं पर ही आपको पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ ये एलिमेंट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है, इस कार के लुक को और भी ज़्यादा इनहेंस करता है। मैट ब्लैक के ऊपर ये पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ इस कार के फ्रंट लुक को और भी ज़्यादा इनहेंस करके आता है। बाकी कार का बोनेट की स्टाइलिंग आप देख सकते हैं, काफ़ी लंबा सा इसका बोनेट रहने वाला है। सिंपल वाले यहाँ पर वाइपर मिल जाता है, कोई भी रेन सेंसिंग वाइपर यहाँ पर नहीं है। And overall front look car कुछ टाइप के निकल कर आते हैं। बात करते हैं अभी साइड लुक के बारे में। शुरुआत करते हैं टायर से। तो यहाँ पर आपको आर सिक्सटीन इंचज़ के टायर मिल जाते हैं, प्रोफाइलिंग आप देख सकते हैं एंड एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं प्रॉपर। फ्रंट साइड आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। ऑफकोर्स एलॉय व्हील का डिजाइन आप देख सकते हैं, क्रोम की लैशेस देखने को मिल जाती है, एलिमेंट काइंड ऑफ।
क्लैडिंग्स आपको मिल जाती है मैट ब्लैक फिनिशिंग के साथ ही। बाकी फेंडर के ऊपर आपको इंडिकेटर नहीं मिलता है, वो आपको ओ के ऊपर इंडिकेटर प्रॉपर दिया गया है। पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ इसका ओ मिल जाता है, जो कि दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। रिक्वेस्ट सेंसर्स मिल जाते हैं डोर के ऊपर ही, बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। ऊपर की साइड आपको रूफ रेल्स मिल जाते हैं, अगेन पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ ही सनरूफ भी मिल जाती है इस मॉडल के अंदर। बाकी नीचे की साइड आपको बॉडी मोल्डिंग्स भी प्रॉपर मिल जाती हैं। बाकी साइड की तरफ ये क्रोम गार्निशिंग का भी यूज होता है देखने को मिल जाता है, जो कि मैट कलर के ऊपर काफी अच्छा लग रहा है एंड ये आगे तक फॉलो होते देखने को मिल जाता है। और ऊपर की साइड आपको मिल जाता है shark fin antenna and overall rear look के बारे में बात कर लेते हैं अभी। तो रेयर से देखने में कार कुछ इस टाइप की लगती है। बाकी इस मैट ब्लैक कलर के ऊपर जो रेड एलिमेंट का यूज़ हुआ है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जब रोड प्रेजेंस इसकी अलग ही निकल कर आएगी जब आपकी गाड़ी जो है ट्रैफिक में खड़ी होगी। मेनली बात करूँ इसके रियर लाइटिंग सेटअप के बारे में, तो ये कंप्लीटली एलईडी के अंदर ही इसकी ब्रेकिंग लाइट देखने को मिल जाती है। जो डीआरएल्स का यूज़ हो रहा है यहाँ पर ये कंप्लीट एलईडी में डीआरएल्स मिल जाती हैं। एंड नीचे की साइड आपको इंडिकेटर्स हेलोजन के अंदर मिलते हैं, रिफ्लेक्टर बेस जो रहने वाले हैं, एक्स लाइन की बैजिंग मिल जाती है यहीं पर ही। और यहीं पर नीचे मिल जाता है आपको रिफ्लेक्टर जो कि नॉन फंक्शनिंग में है। नीचे की साइड आपको स्किड प्लेट मिल जाती है जो कि पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ है। एंड पीछे की साइड जो connected tail lamp kind of है, ये फंक्शनिंग में नहीं है। Wiper washer and defogger proper मिल जाते हैं, हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाते हैं, विद स्पोर्ट ईयर से स्पॉइलर मिल जाता है, किया कनेक्ट की बैजिंग मिल जाती है। एंड काफ़ी सारे जो है एलिमेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं जो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। खास करके इसका body colour spoiler and overall rear look car के कुछ टाइप के आने वाले हैं। carens की बैजिंग मिल जाती है नीचे की साइड ही। चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर ही। बाकी रेयर स्किड प्लेट आपको पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ टेक्सचर का यूज़ होते हुए देखने को मिल जाता है। बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेते हैं कार की बूट स्पेस के बारे में। तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट तो नहीं मिलता, बट यहाँ पर मैग्नेटिक बटन के थ्रू आप इसे ओपन कर सकते हैं। एंड काफ़ी सारा डीप स्पेस यहाँ पर आपको मिल जाता है। टू के जी के हुक्स वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं एंड लैंप मिल जाता है। सब वूफर की प्लेसिंग भी आपको यहीं पर ही है। और यहाँ पर स्टोरेज जो है एक्स्ट्रा मिल जाती है, जिसके अंदर आप टूल किट वगैरह रख सकते हैं। एंड यहाँ पर मेडिकिट वगैरह जो सभी कुछ प्रॉपर मिल जाती है साथ में इसके। बाकी आप पूरी सीट वगैरह को फोल्ड कर सकते हैं। एंड स्पेयर व्हील की प्लेसिंग जो है इसकी नीचे की साइड दी गई है, जो कि फुल साइज़ में तो नहीं है, स्टील रिम में रहने वाला है ऑफकोर्स, आर फिफ्टीन इंचज़ वाला। बाकी सीट्स इसकी फुल्ली फ्लैट फोल्ड फंक्शन के साथ आती है। यहाँ से इस बटन को दबा के आप जो है आप इसकी सीट को पूरा फोल्ड कर सकते हैं। वैसे बिना सीट को फोल्ड करे इस कार के अंदर हमें मिलता है 216 लीटर का बूट स्पेस, जिसके अकॉर्डिंग आप दो से तीन बैग आराम से रख सकते हैं छोटे वाले। एंड बाकी सीट फोल्ड करने के बाद अच्छा खासा बूट स्पेस बन जाता है एंड कुछ इस टाइप के लुक आते हैं जब इसकी सीट फोल्ड हो जाती है। बाकी सभी सीट को फोल्ड करने के बाद अच्छा बढ़िया बेड बन जाता है जिसके अंदर आप लेट कर जा सकते हैं। बाकी अभी इस कार के अंदर बैठ के इंटीरियर में के बारे में बात करेंगे। चाबी को यहाँ पर प्लेस कर देते हैं कहीं भी, काफ़ी अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, अच्छा वायरलेस चार्जिंग पैड वगैरह। एंड शुरुआत से शुरू करेंगे, यहाँ से engine push start stop pattern मिल जाता है ऑफकोर्स। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर आपको कम्प्लीटली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। ये पूरी प्रॉपर एक डिजिटल स्क्रीन टाइप की दे दी गई है, जिसके अंदर आपको सभी टाइप की इन्फॉर्मेशन वगैरह शो हो जाती हैं। स्पीडोमीटर एंड टैकोमीटर वगैरह सभी कुछ यहीं पर ही मिल जाता है of course. And trip A trip B की information, turn by turn navigation वगैरह।
एंड फ्यूल गेज, बैटरी की टेम्परेचर एंड इंजन टेम्परेचर वगैरह सभी टाइप की वार्निंग्स वगैरह यहीं पर ही शो हो जाती हैं। बाकी इस कार के अंदर बस एक ही चीज़ की कमी है, वो है थ्री सिक्सटी कैमरा की। अगर वो भी होता तो यहाँ पर उसकी इंडिकेशन भी शो कर देता। तो कुछ टाइप का है इसका प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। एंड अभी बात करेंगे इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में, तो यहाँ पर डी शेप का स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है विद लेदर रैप, carens की बैजिंग भी यहीं पर ही है। स्टीयरिंग माउंट सभी कंट्रोल मिल जाते हैं, volume up and down and call cut and receive के बटन एंड क्रूज कंट्रोल के बटन भी यहीं पर ही मिल जाते हैं। इसकी इन्हीं बटन के थ्रू आप इसकी स्क्रीन को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को भी प्रॉपर यहीं से कंट्रोल हो जाता है। बाकी इधर की side engine push start stop button मिल जाता है, idle start stop and traction control के बटन, हेडलैम्प लेवलर यहीं पर ही मिल जाता है। बाकी सबसे बढ़िया बात यहाँ पर आपको एम्बियंट लाइट का सेटअप भी मिल जाता है, जो कि आगे से फॉलो होते हुए देखने को मिल जाता है। साइड वाले एसी वेंट कुछ इस टाइप के दिए गए हैं, यहीं से कंट्रोल हो जाते हैं। एंड ये cup holder, ticket holder type का दिख दिया हुआ है, यहाँ पर अपने सिक्के वगैरह रख सकते हैं कुछ भी। बाकी इसका डैशबोर्ड वगैरह दिखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है, बट ये हार्ड प्लास्टिक मटीरियल ही दिया हुआ है। एंड सारे ही एलिमेंट आपको ब्लैक आउट फिनिशिंग के साथ मिलते हैं, बट ये जो है अभी रैपिंग वगैरह हुई हुई है। बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेते हैं कार की इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पर आपको टेन पॉइंट टू फाइव इंचज़ वाला स्मार्ट इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। कार के अंदर हमें टोटल आठ स्पीकर मिलते हैं, सभी टाइप की कनेक्टिविटी फीचर्स मिल जाते हैं। वायरलेस में Android Auto and Apple CarPlay मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। स्टीयरिंग रिमोट से भी कंट्रोल तो मिलते ही हैं एंड इसको वॉइस वॉइस कमांड के थ्रू भी आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं। जीपीएस नेविगेशन वगैरह को आप यहीं से एक्सेस कर सकते हैं। A U X and U S B capability के साथ ही आता है। वायरलेस चार्जिंग तो ऑफकोर्स इसके नीचे की साइड है, वो दिखाता हूँ अभी। उससे पहले अभी इसकी कैमरा क्वालिटी चेक कर लेते हैं। तो इस बटन के थ्रू इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा खुल जाता है। सिर्फ एक ही कैमरा आता है तो इसकी क्वालिटी जो है आप देख सकते हैं। एंड इस बटन के थ्रू आप इसको दबा के एक्सेस कर सकते हैं। बाकी इसका डैशबोर्ड लेआउट देख सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको एसी वेंट की प्लेसिंग इस, इस साइड मिलती है, यहीं से इसे कंट्रोल हो जाता है। उससे पहले आप इसके एसी के कंट्रोल देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के फीचर भी मिल जाते हैं। एंड इन्हीं बटन्स के थ्रू आप एयर फ्लो वगैरह को कंट्रोल कर सकते हैं, टेम्परेचर वगैरह को भी यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। बीच वाली एम आई डी में जो है सभी इंडिकेशन वगैरह शो हो जाती है। तो कुछ इसी टाइप का है इसका एसी का लेआउट कम्प्लीटली। एंड नीचे की साइड देखेंगे तो यहाँ पर आपको ट्वेल्व वोल्ट के पावर सॉकेट मिल जाते हैं एंड यूएसबी फास्ट चार्जिंग वाले भी एंड टाइप सी के चार्जिंग के सॉकेट भी मिल जाते हैं। वायरलेस चार्जिंग पैड भी मिल जाता है ये। बाकी ट्वेल्व वोल्ट के सॉकेट के थ्रू आप चार्जिंग सॉकेट भी लगा सकते हैं। एंड ये USB cable and type C fast charging वाला मिलता है ये कम्प्लीटली। बाकी रिवर्स पार्किंग कैमरा का बटन जो है इधर की साइड दिया हुआ है ये, इस बटन को दबा के जो है आपका रिवर्स पार्किंग कैमरा ऑन हो जाता है। कोई भी थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का फीचर नहीं है। पार्क असिस्ट का फीचर मिल जाता है ऑफकोर्स, जो कि फ्रंट पार्किंग सेंसर्स को ऑफ करने का फीचर है। एंड यहाँ पर आपकी वेंटिलेटेड सीट के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इन बटन्स के थ्रू आपकी जो है वेंटिलेशन ऑन हो जाती है सीट्स के ऊपर जो वेंट लगे हुए हैं। बाकी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाते हैं ऑफकोर्स, मैनुअल में नहीं आती है। एंड ये हिल होल्ड असिस्ट का फीचर मिल जाता है यहीं पर ही। ट्रैक्शन कंट्रोल, ये driving modes, multiple driving modes मिल जाते हैं। एंड वेंटिलेटेड सीट के ऑप्शन राइट साइड वाले भी मिल जाते हैं यहीं पर ही। बाकी इस कार का गियर लीवर जो है काफ़ी बढ़िया सा लगा मेरे को, काफ़ी प्रीमियम लगता है दिखने में। ट्विन कप होल्डर्स वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं यहीं पर ही।
आर्म रेस्ट मिल जाती है। आर्म रेस्ट के अंदर जो है ये स्पेस ट्रे काइंड ऑफ रखी हुई है। इसके अंदर जो है आप ट्रे रख के कुछ सामान रख सकते हैं, चाबी वगैरह, सिक्के वगैरह कुछ भी। कोई भी कूल्ड स्पेस इधर की साइड जो है नहीं दिया गया है। एंड ये हार्ड प्लास्टिक नहीं है, सॉफ्ट टच मटीरियल जो है दिया गया है। स्लाइडिंग आर्म रेस्ट नहीं है, फिक्स है कम्प्लीटली। बाकी कार का कैबिन आप देख सकते हैं, एरी कैबिन लगने वाला है, काफ़ी स्पीशियस लगने वाला है। स्टीयरिंग व्हील से लेकर इसका डैशबोर्ड लेआउट काफ़ी बढ़िया है। एंड फ्रंट शेड के ऊपर कोई मिरर वगैरह नहीं मिलता, ब्लैकड आउट फिनिशिंग के साथ ही मिलता है। ऑटो डिमिनिशिंग मोड के साथ ये I R V M मिल जाता है ऑफकोर्स। कोई भी डैश कैम वगैरह ऑफकोर्स यहाँ पर नहीं आता। लैंप वगैरह मिल जाता है जो कम्प्लीटली एल ई डी के अंदर ही मिलते हैं। सन ग्लास होल्डर इधर की साइड मिल जाता है ऑफकोर्स। और इधर की साइड ही आपको सनरूफ के कंट्रोल करने के यहीं पर ही बटन मिल जाते हैं। इस बटन के थ्रू आप इसको पूरा ओपन कर सकते हैं। एंड शेड भी इसका हार्ड मटेरियल के साथ ही मिलता है। कोई भी माइक वगैरह की प्लेसिंग यहाँ पर नहीं है, डैश के ऊपर दी गई है माइक की प्लेसिंग। और पैसेंजर साइड वाले शेड पर आपको मिरर मिल जाता है, कोई लैंप वगैरह यहाँ पर नहीं है। बाकी हैंडल्स वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं, ड्राइवर साइड तो ऑफकोर्स नहीं है। अभी पीछे की साइड के बारे में बात करेंगे, यहाँ पर आपको एलईडी में लैंप मिल जाता है। पीछे की साइड के बारे में बात करेंगे अभी। उससे पहले इसका फ्रंट लेआउट ओवरऑल कुछ इस टाइप का ही रहने वाला है। सीट्स भी काफ़ी कंफर्टेबल ही रहने वाली है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाती है इवन पीछे तक भी। एंड फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी नहीं है, यहाँ पर आपको कंप्लीटली लेदरेट सीट अपॉस्ट्रोफी के साथ मिलती है विद वेंटिलेटेड सीट के ऑप्शन के साथ। सीट का अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा है। वेंटिलेटेड सीट के फीचर को आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया। और फ्रंट साइड की सीट आपको जो है ड्राइवर सीट वो हाइट एडजस्टमेंट के साथ ही मिलती है। एंड डोर्स के ऊपर इसके सारे फीचर वगैरह मिल जाते हैं, electrical adjustable and all four power window controls भी। पीछे की साइड के कंफर्ट के बारे में बात करते हैं अभी, तो पीछे की साइड के डोर के ऊपर ये कंप्लीटली हार्ड प्लास्टिक मटीरियल मिल जाता है ऑफकोर्स। फुल सन ब्लाइंड्स मिल जाते हैं साइड वाले ही, फ्रंट शेड आप कह सकते हैं इन्हें। एंड कुछ टाइप का है इसका, काफ़ी प्रीमियम से इसके हैंडल्स वगैरह मिल जाते हैं। डोर्स पर ही स्पीकर की प्लेसिंग मिल जाती है जैसे कि मैंने आपको बताया। एंड बॉटल होल्डर वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं। अम्ब्रेला होल्डर यहाँ पर नहीं है। एंड डोर ओपनर भी काफ़ी प्रीमियम सा ही मिलने वाला है। बाकी बात कर लेता हूँ कार की सीट्स के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको लेदरेट सीट अपॉस्ट्रोफी मिलती है। यहाँ पर कोई भी वेंटिलेटेड सीट का ऑप्शन यहाँ पर नहीं है, कैप्टन सीट में ये ऑप्शन रहने वाले हैं ऑफकोर्स। हम्प वगैरह भी डिसेंट इनफ है। एंड दोनों ही साइड आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाता हूँ, पीछे की साइड आपको मिल जाता है कंफर्ट एंड कन्वीनियंट के हिसाब से यहाँ पर आपको स्क्रीन मिल जाती है ये प्रॉपर, जिसको जो कि आप वाईफाई से कनेक्ट करके बढ़िया Cruise Rider की वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर आप अपने फ़ोन वगैरह से कनेक्ट कर सकते हैं एंड यूट्यूब चला सकते हैं एंड यूएसबी से भी कनेक्ट कर सकते हैं। यूट्यूब पर अभी अपनी वीडियो चला कर देखते हैं एक। एंड यहाँ पर डायरेक्टली सर्च करेंगे हम अपने चैनल को Cruise Rider के नाम से जो कि है, जहाँ पर आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं कम करंटली। वैसे तो इसके अंदर डायरेक्टली वीडियो ही आएंगी, चैनल ऐसे खुलेगा नहीं क्योंकि इसकी इसका जो यूआई है वो काफ़ी पुराना लग रहा है। देखो डायरेक्टली वीडियो ही यहाँ पर आ रही है, कोई भी वैसे नहीं दिखा रहा डायरेक्टली, मतलब कोई चैनल के लिंक नहीं दिखा रहा है या चैनल का इंटरफेस जो आता है वो नहीं दिखा रहा।
और वीडियो खुलने में भी काफ़ी टाइम लग रहा है एंड ये यूट्यूब का इंटरफेस भी काफ़ी पुराना है, इसको अपडेट की ज़रूरत है खासकर। जब आप गाड़ी लेंगे तो उसके बाद जो है ये अपडेट आएगा इसके अंदर, मैं अभी इसको अपडेट भी नहीं कर सकता। एंड ऑफ कोर्स गाइज आपको मेरी ये स्विफ्ट वाली वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। एंड ये बस डायरेक्टली वीडियो को ही शो कर रहा है, चैनल को शो नहीं कर रहा। ये फॉर्चूनर वाली वीडियो हो गई एंड ये इनोवा वाली अगेन फॉर्चूनर, जो कि आप देख सकते हैं चैनल पर जाकर ऑफ कोर्स। एंड इधर की साइड देखेंगे तो यहाँ पर आपको एसी वेंट के कंट्रोल मिल जाते हैं एंड टाइप सी केबल जो है फास्ट चार्जिंग के केबल मिल जाते हैं, यहाँ से आप कनेक्ट कर सके अपना फ़ोन वगैरह चार्ज कर सकते हैं। एंड ऊपर की साइड आपको इसके एसी वेंट मिल जाते हैं एंड फॉर्चूनर की तरह इसके एसी वेंट रहने वाले हैं ऑफ कोर्स। मतलब इसका डिज़ाइन जो है वो थोड़ा अलग है, ये बिल्कुल रूफ पे ही दिए हुए हैं, बिल्कुल सिर पे ही। और यहीं पर ये दोनों साइड हैंडल्स वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं, एलईडी लैंप मिल जाते हैं, एसी वेंट जो है दोनों साइड ऑफ कोर्स। और यहीं पर ये हैंडल्स के साथ टू के जी का हुक भी मिल जाता है। एंड यहीं पर ही आपको ये साइड कर्टन मिल जाती हैं, जो कि काफ़ी प्रीमियम फीचर है। एंड ये किया कि आजकल हर गाड़ियों में आ रहा है वैसे तो। एंड ये पावर विंडो कंट्रोल्स वगैरह, स्पीकर की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी खासी है। बीच की साइड हम्प आप देख सकते हैं काफ़ी उठा हुआ है ऐसा है ये इधर की साइड से। वैसे तो इससे एज सच कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कैप्टन सीट है, बीच में वैसे भी कोई नहीं बैठेगा। एंड पीछे की साइड वालों को भी इतनी दिक्कत नहीं होने वाली, बट पीछे के लिए जो है नी रूम काफ़ी कम बचता है। एंड वैसे तो कप होल्डर्स वगैरह मिल जाता है, चार्जिंग सॉकेट मिल जाती है, सब वूफर की प्लेसिंग भी यहीं पर ही है एंड सीट बेल्ट वगैरह प्रॉपर मिल जाती है। कंफर्ट के मामले में थोड़ा कम मिलेगा एंड लैंप वगैरह प्रॉपर मिल जाती है एंड प्रॉपर एसी वेंट भी दिए हुए हैं पीछे की साइड के लिए। कंट्रोल्स आपको आगे से ही करने होंगे ऑफ कोर्स, दोनों ही साइड ये एसी वेंट रहने वाले हैं, इवन स्कॉर्पियो में भी ये नहीं आते हैं। एंड यहाँ पर हेडरेस्ट मिल जाती है एडजस्टेबल दोनों ही के लिए, पैसेंजर के लिए। दो पैसेंजर दो बच्चे बैठेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी कम है यहाँ पर। बाकी किसी बूढ़े वगैरह को पैसेंजर को यहाँ पर ना बिठाएं तो बेटर है, क्योंकि यहाँ पर स्पेस थोड़ा कम ही मिलने वाला है, बच्चों के लिए स्पेस है बेसिकली। तो ओवरऑल कुछ इस टाइप का इसका इंटीरियर रहने वाला है एंड डैशबोर्ड लेआउट विजिबिलिटी कुछ इस टाइप की आने वाली है आगे से। तो गाइज अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं बीस लाख के बजट में एक परफेक्ट एम पी वी कार जिसके अंदर आपको बढ़िया से लुक्स मिल जाएं एंड अच्छे खासे Features मिल जाएं, तो आपके लिए ये कार एकदम बेस्ट हो सकती है। एंड इसके अंदर आपको इंजन भी तगड़ा मिल जाता है, turbo petrol engine मिल जाता है इसके अंदर, एंड जो कि पावर भी अच्छी खासी जनरेट करता है, डेढ़ सौ बी एच पी की पावर जो है आसपास जो है जनरेट करता है। और अगर आप भी सोच रहे हैं आजकल की एम पी वी कार जो है अर्टिगा जैसी बोरिंग दिखेंगी या इनोवा क्रिस्टा जैसी बोरिंग दिखेंगी, एंड कंफर्ट तो एम पी वी कार के अंदर ही ज़्यादा मिलता है ऑफकोर्स। तो अगर आप भी कंफर्टेबल कार देख रहे हैं एंड लुक्स भी आपको अच्छे मिल जाएं, अच्छे खासे Features मिल जाएं, बिल्कुल बोरिंग लुक्स आपको नहीं चाहिए, तो ये कार आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है। बाकी गाइज अगर आपको इसका base model वाली वीडियो देखनी है तो मैंने उसकी वीडियो भी कंप्लीट डिटेल रिव्यू जो है अपने चैनल पर डाला हुआ है, लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वो भी आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वो आपके लिए एक best value for money variant रह सकता है। बाकी ये मॉडल है पर्टिकुलरली टॉप मॉडल। बाकी गाइज अभी आप मुझे कमेंट करके बताएगा कि kia carens का एक्स लाइन वेरिएंट आपको कैसा लगा। एंड गाइज अगर आप भी इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपका कोई फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो को अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।